ये देखिए, ये मुल्क गोरों का है, मगर ज़कात का जिक्र यहाँ भी है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए।
Welcome दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे कि इस वक्त सोशल मीडिया पर क्या वायरल है। हैशटैग मॉस्को ट्रेंड कर रहा है। शेयर करेंगे अभी जो रिपोर्ट वहाँ से निकल के आ रही है काफ़ी ख़तरनाक है, बहुत बड़ा हमला हुआ है। शेयर करेंगे अपडेट, साथ ही साथ शेयर करेंगे आपके साथ कि क्या छोटे बड़े अपडेट्स है, जहाँ बताया जा रहा है कि किस तरीके से नमाजियों पर हमला हुआ। उसके बाद बताया जा रहा है कि किस तरीके से अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद कोर्ट से जो ऑर्डर पास किया उस पर क्या नया अपडेट है, और साथ ही साथ जो समर्थक है आम आदमी पार्टी का वो ज़बरदस्त ट्रेंड कर रहा है। शेयर करेंगे आपके साथ Elvish Yadav के हवाले से अपडेट है। Dhruv Rathee वाला जो अपडेट है वो काफ़ी दूर तक चला गया है, वो अपडेट भी शेयर करेंगे। और जिस तरीके से रमज़ान का महीना चल रहा है और रमज़ान के महीने में ज़कात को लेकर के काफ़ी चर्चा रहती है, लंदन में इसका ज़ोर और शोर देखा जा रहा है। शेयर करेंगे अपडेट छोटे बड़े कई सारे इस वीडियो में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सभी से गुजारिश कि चैनल को सब्सक्राइब और रीच के लिए लाइक शेयर कमेंट करना ना भूला करें। सबसे पहली अपडेट, और ऐसी अपडेट है जो इस वक्त काफ़ी वायरल के साथ साथ काफ़ी सोचने पर मजबूर भी कर रही है लोगों को कि इतना बड़ा जो हमला हुआ है। बताया जा रहा है कि रशिया के मॉस्को के अंदर कॉन्सर्ट हॉल के अंदर एक बहुत बड़ा हमला हुआ है। बताया जा रहा है कि आतंकी हमला है। इस हमले के अंदर जो है वो अभी तक चालीस लोगों की मौत की खबर है, सौ से ज़्यादा लोग घायल हैं, पांच लोग जो है वो हथियार लेकर के घुसते हैं, ओपन फायरिंग करते हैं। काफ़ी डर का माहौल, और जो वीडियोस वायरल हो रहे हैं मैं आपके साथ शेयर करता जाऊंगा। ये देखिए, गार्जियन की रिपोर्ट के मुताबिक shooting and blast reported at concert hall near Moscow. और लगातार इस तरीके की अपडेट्स जो हैं आ रहे हैं। बताया जा रहा है कि जिस तरीके से लोग वहां फंसे हुए हैं उन्होंने वीडियो रिकॉर्डिंग करी है और दिखाने की कोशिश करी है दुनिया को कि किस तरीके से हमला हुआ है। कुछ ऐसे तस्वीरें मैं नहीं दिखा पाऊंगा क्योंकि उसके अंदर जिस तरीके से वो फायरिंग कर रहे हैं वो नहीं देख रहे किसको मार रहे हैं, कि क्या कैसे मार रहे हैं, मतलब बस बंदूक है उनके हाथ में और बस फायरिंग करते जा रहे हैं। कुछ वीडियो वायरल हो रहे हैं, ज़रा इन वीडियोस को देखें। तो जैसे कि मैंने बताया कि कई ऐसी वीडियोस हैं जिसमें वो ओपन फायरिंग कर रहे हैं, वो मैं अभी नहीं दिखा सक, सकता क्योंकि बताया जा रहा है कि अभी तक का सबसे बड़ा आतंकी हमला है ये रशिया के अंदर। एक अपडेट आई थी जहां बताया गया था कि रशिया ने जो है वो एलजीबीटी मूवमेंट को एक्सट्रीमिस्ट और टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की लिस्ट में शामिल कर लिया है। अब दोनों खबर का क्या ताल्लुक है नहीं पता, लेकिन हाल फिलहाल ये अपडेट आई थी और उसके कुछ घंटों के बाद जो है वो ये हमला देखने को मिल रहा है। साथ ही शेयर कर दिया आपके साथ अपडेट जो है वो छत्तीसगढ़ से बताई जा रही है, राजस्थान के वीडियो वायरल हो रही है जिसके अंदर बताया जा रहा है कि मस्जिद के सामने नमाज के दौरान शोभा यात्रा के डीजे और शोर मचाने की बात सामने आई। उसके बाद कुछ ये तस्वीरें वायरल हुई।
अब इससे मिलते जुलते सिर्फ एक ही रिपोर्ट सामने निकल के आ रही है, आपकी स्क्रीन पर बताया जा रहा है कि मस्जिद के पास जब शोभा यात्रा पहुंची वहां पर डीजे बज रहा था और जिस तरीके से वहां हालात हो गए, बताया जा रहा है कि पंद्रह से अधिक लोग घायल, एक की मौत और धारा एक सौ चवालीस लगा दी गई है। पुलिस ने लगभग अट्ठारह लोगों को गिरफ्तार किया इस मामले में और जांच जारी है। लेकिन उसी के साथ साथ कुछ ऐसी तस्वीरें भी आ रही हैं आपकी स्क्रीन पर, जहां बताया जा रहा है ये तस्वीरें जयपुर की, बताया जा रहा है कि किस तरीके से वहां यात्रा निकल रही थी और यात्रा के दौरान जो डीजे बज रहा था उसे नमाज पढ़ता लोगों को देख करके डीजे बंद कर दिया। जब डीजे बंद कर दिया, मुसलमानों ने जब नमाज अपनी कंप्लीट कर ली, उसके बाद नमाजियों ने उस यात्रा पर, जी हाँ, उस यात्रा पर फूल बरसाए। साथ ही साथ अपडेट शेयर कर दे जो कल सबसे ज़्यादा वायरल रही और वो रही दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के हवाले से। आपको पता होगा ईडी ने उनको गिरफ्तार कर लिया है और दिल्ली कोर्ट ने जो है केजरीवाल को छः दिन की लिए ईडी की रिमांड पर भेज दिया है। अट्ठाईस मार्च तक ईडी रिमांड पर रखेगी। अब छः दिन तक तो वो रिमांड पर रहने वाले हैं, लेकिन जिस तरीके से अपडेट आ रही थी कि जो दिल्ली के अंदर है भारी प्रोटेस्ट देखने को मिल रहा था, उसी के साथ ये वीडियो क्लिप वायरल हो गई।
क्यों आए हैं?
मैं मैं तो अपने काम से आया हुआ हूँ।
इस वीडियो क्लिप के अंदर जो है वो एक शख्स है, जब उसे पुलिस पकड़ लेती है, वैसे तो वो प्रोटेस्ट ही कर रहे थे, जब उनको पुलिस पकड़ लेती है तो सिरे से नकार देते हैं कि वो यहाँ प्रोटेस्ट करने आए थे,
आपने तो ये भी पकड़ा हुआ था कि आपका है ही नहीं।
नहीं,
लेकिन जैसे ही पुलिस वाला वहां से चला जाता है तो किस तरीके से वो पलटी मारते हैं, देखिए।
और बताइए।
केजरीवाल जिंदाबाद।
साथ ही साथ शेयर कर दे अपडेट आपके साथ जुड़ी हुई है रणदीप हुड्डा की नई मूवी सावरकर के हवाले से। आपको याद होगा किस तरीके से रणदीप हुड्डा जिस तरीके से सावरकर की तारीफें कर रहे थे, उसको लेकर के जो एक तरफ का जो भक्त मंडली है वो काफ़ी खुश हो रही थी और मूवी रिलीज की सामने बात आई कि वीर सावरकर नाम की मूवी, रणदीप हुड्डा एक्टर है, काफ़ी प्रमोशन चल रहा था। लेकिन हुआ यह कि जैसे ही बॉक्स ऑफिस पर आई तो फुस हो गई। जी हाँ, रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि एक दिन में सिर्फ सत्रह लाख रुपए ही इस मूवी को कमाने को मिले हैं, यानी मूवी देखने खास कोई गया ही नहीं। जिस तरीके की प्रमोशन और इस मूवी को लेकर के चर्चा हो रही थी सोशल मीडिया पर, इस वजह से मोए मोए भी ट्रेंड कर रहा है। अब बता दें सीए को लेकर के क्या नया अपडेट है। अपडेट असल थोड़ा सोचने पर मजबूर कर रहा है, क्योंकि सीए में ऐसा कुछ नहीं था जिसकी वजह से बंगाल में रहने वाले एक शख्स ने, यानी कोलकाता में रहने वाले एक शख्स ने इस काम को अंजाम दिया। बताया जा रहा है इकतीस साल के देबाशीष सेनगुप्ता ने अपनी जान ले ली क्योंकि उनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं थे। अब सीए के अंदर जो है वो बाहर के जो लोग हैं, यानी पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश के जो लोग हैं, उनको नागरिकता देने की बात करी है। लेकिन लेकिन अभी तक एनआरसी लागू नहीं हुआ है, जिससे आपको ये साबित करना पड़े कि आप नागरिक है कि नहीं है। अब जिस वजह से ये इन्होंने सुसाइड किया है, वो वजह बताई जा रही है कि क्योंकि सीए को लेकर के काफ़ी डरे हुए थे, घबराए हुए थे, और जिस तरीके से इन्होंने छानबीन करी होगी, पता लगाया होगा, डॉक्यूमेंट्स ढूंढे होंगे, इनके पूरे कागजात उनको नहीं मिले, तो उस डर से कि पता नहीं क्या हो जाएगा, इन्होंने सुसाइड कर ली। तो एक काफ़ी चौंकाने वाली अपडेट आ रही है सीए के हवाले से। साथ ही साथ बता दें कि अनभक्तों को एक तरफ तो खुशी और दूसरी तरफ झटका, यानी एक ही पल में खुशी भी और एक ही पल में झटका भी लगा। ये एक झटका एलविश यादव के हवाले से लगा है। खुशखबरी आई थी कि एलविश यादव को जमानत मिल गई है। जी हाँ, एनडीपीएस के लोअर कोर्ट में एलविश यादव को जमानत, गिरफ्तारी के पांच दिन बाद कोर्ट से मिली जमानत। तो एक तरफ तो खुशखबरी जैसे ही सामने निकल के आई, भक्तों को भाई खुशी का इजहार करना था, वीडियो वायरल होने लग गई, इस तरीके की वीडियो काफ़ी वायरल होने लग गए, लोग जो है जश्न मनाने लग गए। लेकिन ज़्यादा देर तक ये जश्न चल नहीं पाया, क्योंकि आपको बताया था मैंने दो दिन पहले भी कि एलविश यादव जब नोएडा पुलिस की हिरासत में थे और जो उनको जेल भेज दिया गया था, तभी खबर आ रही थी कि गुरुग्राम पुलिस ने भी उनसे पूछताछ करने की बात सामने रखी थी और बताया जा रहा है कि नोएडा जेल से बाहर आकर के अब गुरुग्राम लेके जाया जाएगा उनको सैटरडे, यानी वो जमानत ज़रूर मिली है लेकिन जेल से बाहर नहीं आए, अब वो गुरुग्राम जाने वाले हैं। बताया जा रहा है कि अब गुरुग्राम की जेल में रहेंगे एलविश यादव, गुरुग्राम वाले केस में जमानत लेनी होगी, यानी अब उनको गुरुग्राम मामले पर भी जमानत लेनी होगी। और यहाँ तक की अपडेट आ रही है कि एनजीओ के जो अफसर है, जिन्होंने ये सारी रिपोर्ट सामने रखी थी कि कैसे सांप का जहर जो है वो एलविश यादव बेचते हैं, उनके बाद जो सबूत थे उन्होंने जो सामने रखी, रिपोर्ट निकल के आ रही है कि जो एनजीओ के अफसर है उन्होंने एलविश यादव के समर्थकों से अपनी जान का खतरा बताया है। अफसर ने कोर्ट में ये याचिका दर्ज करवाई है कि मुझे सुरक्षा प्रदान की जाए, एलविश के समर्थक मुझे जान से मारने की धमकी दे रहे हैं। अब देख सकते हैं किस तरीके से एलविश यादव के समर्थक जो हैं वो अफसरों को धमकियां दे रहे हैं। साथ ही साथ बता दें कि ध्रुव राठी के हवाले से जो अपडेट है वो घिसी पिटी अपडेट है जो अब काफ़ी दूर चली गई है। एक मजाक से शुरुआत हुई थी और अब जिस लेवल पर चली गई है, बताया जा रहा है कि ध्रुव राठी जो है वो दाऊद इब्राहिम के घर में रहते हैं। कुछ ऐसी अपडेट है जिसे सुन करके आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि कौन ही ऐसी खबरों पर यकीन करता होगा। बताया जा रहा है व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर कुछ लोग इस तरीके की खबरें फैला रहे और लगातार ये कोशिश कर रहे हैं कि लोग और भी फैलाएं। क्या लिख रहे हैं ये देखिए आपकी स्क्रीन पर ये चैट है जिसमें बताया जा रहा है कि जो सच है वो सुनिए ध्रुव राठी का, जो anti Modi, anti BJP, anti RSS, anti Sanatan. उसका नाम बदरू रशीद है, पूरा नाम बदरुद्दीन रशीद लाहौरी है, लाहौर का रहने वाला है। उनकी पत्नी का नाम जूली है जिसे क्रिश्चियन समझा जाता है लेकिन असल है पाकिस्तानी, उसका नाम जुलेखा है।
और वो जिस तरीके से गैंगस्टर दाऊद इब्राहिम के सीक्रेट आलीशान बंगले में रहते हैं कराची के अंदर, जहां वाई प्लस और जेड प्लस सिक्योरिटी है आईएसएस की तरफ से और पाकिस्तानी आर्मी की तरफ से। बदरू राशिद जो कि Dhruv Rathee हैं, उनको Pakistan, China, Dubai, Maldives, Canada, Russia, Turkey funding करते हैं। बताया जा रहा है कि जॉर्ज सोरोस के अकाउंट से भी इनको फंडिंग मिलती है और ये सारा प्रोपेगेंडा चलाते हैं anti Hindu, anti India element, और इसे एक्सपोज किया है इजरायली इंटेलिजेंस ने, जिसका नाम मोसाद है। उन्होंने ये पूरी जो है पोल खोल के रख दी है Dhruv Rathee की, जिनका असली नाम सामने रख दिया है। तो सनातनियों से गुजारिश है कि जो एक्सपोज वाली खबर आई है ध्रुव के खिलाफ, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाए। मुझे नहीं लगता कि कोई भी सेंसेबल आदमी जो थोड़ा बहुत बुद्धि रखता होगा वो इस बात में थोड़ा भी यकीन करेगा, लेकिन उन भक्तों का कोई भरोसा नहीं है। इस तरीके की खबरें काफ़ी वायरल है, जिसका सर से लेकर के पैर तक कोई सच का लेना देना नहीं है इस खबर से। साथ ही साथ बता दें कि ज़कात को लेकर के लंदन के अंदर क्या चल रहा है, आपकी स्क्रीन पर यह वीडियो देखिए। ये वीडियो के अंदर जो बस है, इस बस के ऊपर लिखा हुआ है give zakat for the sake of Allah. जैसे कि आप सभी जानते होंगे रमज़ान का महीना है और रमज़ान के महीने में लगातार मांग की जाती है मुस्लिम कम्युनिटी से कि वो बढ़ चढ़ करके डोनेट करें, अपने जो पैसे हैं उसका हिस्सा निकाल करके गरीबों में तस-, तकसीम करें, पैसे हों, खाना हो, हर चीज़ जो मुमकिन कोशिश हो, जो एक सपोर्ट है। और ये सपोर्ट लंदन के अंदर एक बस के ऊपर लिखा हुआ देखा जा रहा है कि ज़कात दे।
ये देखिए, ये मुल्क गोरों का है, मगर ज़कात का जिक्र यहाँ भी है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, गिव ज़कात टू the sake of Allah. ये होता तरीका, देखिए।
सोशल मीडिया की वायरल खबरों में आज के लिए इतना ही। अपनी राय सुझाव कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।